आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप Idea की सिम यूज़ करते हैं और यहाँ पर आपकी Idea की Sim Ka Net Nahi Chal Raha Hai तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। यहाँ पर आपको इसके लिए अपने फ़ोन में सबसे पहले सेटिंग्स को ओपन करना है। सेटिंग्स में आने के बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा वाईफाई एंड इंटरनेट के नाम से। इस ऑप्शन पर आप क्लिक करिए। फिर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सिम एंड नेटवर्क। हो सकता है आपके फ़ोन में होगा dual SIM and mobile network, आपको यहाँ पर फ्रंट पेज पर ही मिल सकता है, तो इस ऑप्शन पर क्लिक करिए। उसके बाद आपको नीचे की तरफ एक ऑप्शन मिलेगा प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप, इस पर क्लिक करिए। ऊपर आपको मिलेगा फोर जी का एक ऑप्शन या फिर एल टी ई का एक ऑप्शन, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पर उसके बाद ऊपर आप क्लिक करेंगे अपने सिम सेटिंग्स पर। यहाँ पर उसके बाद एक ऑप्शन आएगा वोल्टी ई, इसे यहाँ से ऑन करिए। उसके बाद एक ऑप्शन आएगा रोमिंग, इस पर क्लिक करके इसे ऑन करिए। उसके बाद ओके करिए। नीचे की तरफ आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एक्सेस पॉइंट नेम्स, इस पर क्लिक करिए। ऊपर आपको तीन डॉट पर क्लिक करना है। एक ऑप्शन आएगा रीसेट टू डिफ़ॉल्ट, इस पर क्लिक कर दीजिए। ये ऑप्शन आपको नीचे की तरफ मिल सकता है रीसेट या फिर रिस्टोर के नाम से। उसके बाद बैक करिए, नेटवर्क ऑपरेटर्स पर क्लिक करिए। ये ऑप्शन अगर आपका बंद रहता है तो आप इसे ऑफ कर सकते हैं। उसके बाद आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी, आप चेक कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।